शहर के नाडाखडा के बाहर पार्किंग में खड़ी कार में अज्ञात लोगों ने एसिड फेंक कर कार को लाखों का नुकसान पहुँचा दिया। कार मालिक मुकुट बिहारी गुप्ता ने बताया कि कार के को खरीदे हुए करीबन चार से पाँच महीने हुए और सुबह साढ़े पाँच बजे उनका बच्चा रोज की तरह कार को पार्किंग में खड़ी करता था, लेकिन बुधवार को पार्किंग में कार को खड़ी करके आया, लेकिन 10 बजे के करीब कार मालिक ने गाड़ी को देखा तो गाड़ी पर एसिड से गाड़ी को खराब कर दिया गया था, जिसके बाद कार मालिक ने सूरजपोल थाने में मामला दर्ज करवाया। इस घटना के बाद बापू बाजार के व्यापारियों में रोष व्याप्त है।
मेरी गाड़ी पार्किंग में नाडाखडा पार्किंग में खड़ी थी। सुबह साढ़े पाँच बजे बच्चा लेके आके खड़ी करके गया। अभी साढ़े दस बजे आके देखा तो किसी ने उसके ऊपर एसिड और चारों तरफ रेड कलर से पूरी छाड़ दी गाड़ी। पूरी गाड़ी को ख़राब कर दी। कम से कम दो ढाई तीन लाख का नुकसान कर दिया गाड़ी। और कैमरे में कहीं कवर नहीं आ रहा है, पता नहीं। और पेड पार्किंग है हमारी। पार्किंग वाले से पूछा तो क्या रात को थोड़ी पेड पार्किंग में कभी भी लगा सकते हैं गाड़ी तो।
क्या रिपोर्ट दिया
हाँ पुलिस की रिपोर्ट करवा दी है, एफआईआर कॉपी लेके आनी है वहाँ से।
क्या नुकसान
नुकसान कम से कम दो ढाई लाख रुपए का मान लो आप।
गाड़ी पार्किंग में कितने समय से पड़ी है?
हाँ। वो सुबह साढ़े पाँच बजे आके घर से आता है, दुकान खोलने, दूध का पार्लर है ना, तो सुबह साढ़े पाँच बजे लगाता है। अभी साढ़े दस बजे देखी हमने तो गाड़ी ऐसी हो गई दूर से।